Hello friends, welcome to another video of this YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम कोई भी डाउट का क्वेश्चन नहीं देखने जा रहे हैं। एक ट्रिक आपको मैं बताने जा रहा हूं जो कि multiplication ट्रिक है, जो कि आप बड़े ही आसानी से किसी भी दो नंबर या दो से ज़्यादा नंबर हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो टू Digit नंबर से हो, थ्री Digit नंबर हो या फिर फोर Digit नंबर हो, आप उन सबको मल्टीप्लाई कर सकते हैं बहुत ही जल्दी से। ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले जो वीडियो था उसमें मैंने पूछा था कि आपको multiplication ट्रिक चाहिए, तो एक भाई प्रशांत है, उनका कमेंट आया था कि भाई बना देना, तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। तो देखिए, सबसे पहले अगर आपको टू Digit नंबर का अगर मल्टीप्लाई करना है तो आप कैसे करेंगे। देखिए ये टू Digit नंबर है तो इसको आपको लिखना कैसे है, आपको इसको लिख देना है टू नाइन एट सिक्स, ठीक है। इसको आपको इस तरह से लिखना है। तो यहाँ पे ये हमारा सबसे पहले आपको जो है पीछे वाला है, इसको आपको मल्टीप्लाई करना है। तो सिक्स नाइन जा सेवेंटी टू, सॉरी सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर होते हैं, ठीक है, फिफ्टी फोर हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास जो पीछे वाली डिजिट है इसको मैं यहाँ लिख दूंगा फोर, और ये कैरी बचेगी मेरे पास कितनी, फाइव, ठीक है, फाइव कैरी हो गई। और यहाँ पे अब इसको इस तरह से हम क्रॉस लेंगे तो नाइन एट जा सेवेंटी टू, नाइन एट जा सेवेंटी टू, और ये हो गए सिक्स टू जा ट्वेल्व। तो ये सबको हम ऐड करेंगे, ये हो गए दो दो चार और एक, चार और पाँच नौ, सात और एक आठ, एट्टी नाइन हो गए। तो ये नाइन है, इसको हम यहाँ से कट करेंगे और यहाँ पर नाइन को पेस्ट कर देंगे, ठीक है। अब क्या है, अब ये रह गया हमारे पास आठ दूनी सोलह, तो यहाँ पे सोलह लिख देंगे और ये हो जाएगा, ये ये कितना हो जाएगा छः और आठ दूनी सोलह और तीन चौबीस, तो चौबीस यहाँ पर आपको लिख देना है, ठीक है। तो यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा। तो देखिए इसमें क्या फंडा लगाया है मैंने, तो पहले तो आपको इस तरह से करना है, फिर ये क्रॉस आपका होगा, फिर इसके बाद इस तरह से आपको बनाना है। देखिए पहले तो आपको मतलब कि यहाँ पे जो डिजिट्स हैं इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है, फिर इन दोनों का करना है और इसमें ऐड करना है, फिर लास्ट में इन दोनों का करना है, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। देखिए ये आपका टू Digit नंबर आप इस तरह से कर सकते हैं। अब हम आते हैं थ्री डिजिट पर। <clears throat> Three nine four nine eight six, आपको सभी को इस तरह से ही लिखना है, मल्टीप्लाई करना है। तो देखिए पहले हम इसको करेंगे तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। तो फोर है तो मैं यहाँ पे फोर को यहाँ लिख दूंगा, तो इसको मैंने यहाँ से कट कर दिया, कट और पेस्ट हुआ है। यहाँ हो जाएगा नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, तो इसमें आ गया। एट फोर जा थर्टी टू, आठ चौक बत्तीस होते हैं, और ये चार ये हो गए और चार चार आठ हो गए, पाँच और तीन आठ हो गए। तो अब ये है पीछे वाले, इसको हम यहाँ से कट करेंगे, यहाँ पेस्ट कर देंगे, ठीक है। अब इसके बाद ये हो गया हमारे पास। अब क्या बचा, ये और ये एजेस करेंगे, फोर नाइन जा नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, ठीक है। और ये हो जाएगा मेरे पास सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन हो गया। अब ये बीच वाला है, इसको भी हम करेंगे तो नाइन एट जा सेवेंटी टू, इस सबको आपको ऐड कर लेना है। थोड़ा सा ये लेंथी जाएगा, अभी स्टार्टिंग में आपको थोड़ा टफ लगेगा, लेकिन बाद में आप करेंगे तो आप फटाक से कर लेंगे, आपकी जब प्रैक्टिस हो जाएगी। तो इसको हम कर लेते हैं, आठ और दो दस, और ये अठारह, अठारह और छः चौबीस, दो कैरी यहाँ पे आ गई, तो तीन और दो पाँच छः, छः और छः बारह तेरह, वन थ्री फोर हो गया। तो पीछे वाले को हम यहाँ से कट करेंगे और यहाँ पर हम इसको पेस्ट कर देंगे। हमारा अब कौन सा स्टेप हो गया, ये वाला हो चुका है। अब ये हमारे ये बच गए, ये वाले चार हैं, इनको करेंगे तो नाइन नाइन जा एट्टी वन और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, इसको अब आपको ऐड करना है। और ये चार और चार आठ और आठ और दो दस और एक ग्यारह, ग्यारह वन वन एट हो गया। इसको हम यहाँ से एट को यहाँ से कट करेंगे और यहाँ पर हम एट को पेस्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये हमारा हो चुका है, बचा है सिर्फ ये नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन को मैं यहाँ डालूंगा तो कितना हो गया थ्री एट, थर्टी एट हो गया। और यहाँ पर आपको थर्टी एट को पेस्ट कर देना क्योंकि आगे कुछ है नहीं, तो यही हमारा आंसर होगा। आप इसको चेक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा थोड़ा सा फंडा है, आप जब इसको करेंगे तो आपको ये थोड़ा साइड में बना लेना होगा जिससे कि आपको कोई मिस्टेक ना हो। अब हमारा आता है 4 Digit Numbers का। 4 डिजिट को मैं यहाँ लिख लेता हूँ four three five six three five two eight. ये मैंने रैंडम नंबर लिए हैं, कोई भी ऐसा नहीं है कि मैं इनको पहले से ही याद करके आया हूँ। अब देखिए सिक्स नाइन जा सिक्स, सॉरी एट सिक्स जा फोर्टी एट, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ और एट को मैं यहाँ से हटाऊंगा और यहाँ लिख दूंगा कॉपी पेस्ट। आठ पंजे चालीस और ये छः दूनी बारह, कितने हो गए चार और दो छः, चार और एक पाँच, पाँच फिफ्टी सिक्स हुआ। फिर से इसको हम काटेंगे और यहाँ पे लिख देंगे कॉपी पेस्ट। अभी हो जाएगा सिक्स फाइव जा थर्टी और ये हो जाएगा एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। अब इसके बाद फाइव टू जा टेन, इसको भी हम करेंगे। देखिए ये है, ये है, फिर ये है, ठीक है। अब ये कितना हो गया मेरे पास, यहाँ पर ये पाँच इधर है, इधर आएगा ये देखिए इस, इस तरह से होगा तो पाँच और चार नौ और ये तीन और दो पाँच और एक छः, सिक्सटी नाइन। इस नाइन को फिर से यहाँ से कट करेंगे और यहाँ पर हम डाल देंगे। हमारे पास ये हो चुका है छः पंजे तीस वाला हो गया। अब ये रह गया बड़ा वाला सिक्स थ्री जा एटीन, आठ चौके बत्तीस और तीन दूनी छः और पाँच फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ये हो गया। तो यहाँ से मैं करता हूँ तो ये देखिए छः, आठ और दो दस, दस और छः सोलह, सोलह और छः बाईस, बाईस और सात पाँच सत्ताईस, सत्ताईस कैरी लगी दो तीन तीन छः और दो आठ, एटी सेवन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हम सेवन को यहाँ लिख देंगे और यहाँ से हम इसको कट कर देंगे। अब हमारे पास ये सबसे बड़ा वाला हमने कर लिया। अब ये, ये हमारा सेगमेंट हट जाएगा, अब ये रहेंगे तीन आगे। फाइव थ्री जा, एक मिनट, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये फिर ये हो जाएगा चार दूनी आठ और ये बचेगा बीच वाला सिर्फ। देखिए एक मिनट, यहाँ पर देखिए फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फोर टू जा एट और ये तीन पंजे पंद्रह, तो इसको मैं यहाँ पे पंद्रह लिख देता हूँ दोबारा से। पंद्रह दूनी तीस और ये अड़तीस, अड़तीस, अड़तीस में और ये आठ और है तो ये कितना हो जाएगा आठ और आठ सोलह, तो फोर्टी सिक्स हो गया। अब सिक्स को हम ऐसे कट करेंगे, ये भी था, ये देखिए ये एक दो तीन चार, इन सबको करेंगे तो फोर्टी सिक्स और सिक्स को मैं ऐसे कट किया और यहाँ पे मैं इसको डाल दूंगा। अब ये भी हमारा हो चुका है, अब ये सिर्फ ये चार बचे हैं। अब तीन तिया नौ और चार पंजे बीस, तो मैं इसको यहाँ पे कर लेता हूँ तीन तिया नौ और चार पंजे बीस।
पहले से चार था और ये नौ और चार तेरह, तेरह और बीस कितने हो गए, तैंतीस, तैंतीस हो गए। फिर से तीन को कट करेंगे और फिर से यहाँ पे मैं एक तीन डालूंगा। अब ये भी हमारा हो चुका है, बचा क्या है सिर्फ ये चार तिया बारह। अब यहाँ पे मैं बारह डालूंगा और बारह डालने के बाद टोटल कितना हो गया मेरे पास, पंद्रह। अब ये पंद्रह है, इस पंद्रह को हम यहाँ डाल देंगे क्योंकि आगे अब कुछ है नहीं। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। अगर आपके पास क्या है, देखिए अगर आपके पास किस तरह से दे रखा है, अगर एक तो आपके पास टू डिजिट नंबर और एक आपको दे रखा है फोर डिजिट नंबर, जैसे कि थ्री सिक्स फाइव एट, तो आपको क्या करना है, इसको भी फोर डिजिट बना लेना है। भाई कैसे बनाएंगे, कुछ नहीं, आगे दो जीरो लगा देनी है। फिर आप यही सेम फंडा यूज़ करेंगे और इसमें आपके दो जीरो जैसे आप बना देंगे तो बहुत सारे टर्म्स आपके कैंसिल आउट कट जाएंगे, जीरो हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा इसका आंसर हो गया, और ये हमारा थ्री डिजिट का हो गया, ये हमारा टू डिजिट का हो गया। थोड़ा सा ही कॉम्प्लिकेटेड हो गया होगा पेज। इसका मैं जो है लिंक, सॉरी इसके जो फोटो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप आराम से इसको देख सकते हैं। वीडियो को दोबारा से रिपीट करके देख लें जिससे कि आपको अच्छे से समझ आ जाए। कुछ क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कीजिए, कैलकुलेटर से उसके आंसर भी आप मिलाइए, आपकी प्रैक्टिस होगी। जैसे ही आप प्रैक्टिस करते जाएंगे तो आपको याद हो जाएगा कैसे आपको करना है, तो आप पेपर में बहुत ही फास्ट इसको कर लेंगे। Thank you for watching this video. मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye.